omshanti. सात जनवरी की शुरुआत में आप सबका स्वागत है। दृढ़ निश्चय हो साथ साथ ये दृढ़ निश्चय के साथ साथ हमें चाहिए पावर टू अकोमोडेट, मतलब कि समाने की शक्ति। तो समाना तो पड़ता है, सिचुएशंस आती हैं, प्रॉब्लम्स आती हैं, लोगों के बिहेवियर अजीब अजीब होते हैं, लेकिन उन सब बातों को संभाल लेना पड़ता है, सहन कर लेना पड़ता है। परमात्मा कहते हैं ताकि हाँ मेरा काम आगे बढ़ते रहे। अगर हमने किसी काम को अपना काम समझ लिया तो हम बढ़ जाएंगे, लेकिन अगर हमने परमात्मा का काम समझा तो हम परमात्मा के कार्य को होने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, होने देने के लिए हम झुक रहे हैं। लेकिन अगर मैं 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 मेरा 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 है तो हम अकड़ जाएंगे। तो परमात्मा कहते हैं दृढ़ निश्चय के आधार पर सदा विजयी बनने वाले ब्रह्मा बाप के स्नेही भवा। दृढ़ निश्चय के आधार पर सदा विजयी बनने वाले ब्रह्मा बाप के स्नेही भवा। जो दृढ़ निश्चय रखते हैं तो निश्चय की विजय कभी टल नहीं सकती। जो दृढ़ निश्चय रखते हैं तो निश्चय की विजय कभी टल नहीं सकती। चाहे पांच ही तत्व या आत्माएं कितना भी सामना करें, पांच तत्व भी सामना करें, सपोर्ट ना करें, शरीर भी पांच तत्वों का आपको सपोर्ट ना करे, हेल्थ से या आपको वेल्थ से सपोर्ट ना करे, है ना। चाहे जितनी भी आत्माएं कितना भी सामना करें, हमारा सामना करें, हमें धमकाएं, है ना, हमारे सामने आकर के हमें उंगली उठाएं करें, लेकिन वो सामना करेंगे और आप अटल निश्चय के आधार पर समाने की शक्ति से उस सामना को समा लेंगे। जैसे एक समुद्र क्या करता है, बहुत सारी नदियां आती है, सबको समा लेता है, सारी नदी को समा लेता है, चाहे वो पीली नदी आ रही हो, मैली नदी आ रही हो, काली नदी आ रही हो, कुछ भी आ रहा है उसके अंदर कचरा, सबको समा लेता है। उसी तरीके से हमारे अंदर भी अलग अलग प्रकार के संस्कार, आदतों वाले लोग, आत्माएं रहेंगी, जिनकी बातों को हमें समाना पड़ेगा ताकि हम संतुष्ट रहें, खुश रहें। कभी निश्चय में हलचल नहीं हो सकती, परमात्मा में निश्चय कभी हलचल हो नहीं सकती। ऐसे अचल रहने वाले विजयी बच्चे ही बाप के स्नेही हैं। ऐसे अचल रहने वाले विजयी बच्चे ही बाप के स्नेही। किसको विजयी कहा? जो अचल रहते हैं। स्नेही बच्चे सदा ब्रह्मा बाप की भुजाओं में समाये रहते हैं। कभी कभी टाइम लगता है इन चीज़ों को समझने में, जब सिचुएशंस आती हैं तो समझ नहीं आता, थोड़े समय के बाद में समझ आता हाँ मुझे झुकना है तो झुकना झुकना नहीं है, परमात्मा का कार्य होना है। स्नेही बच्चे सदा ब्रह्मा बाप की भुजाओं में समाये रहते हैं, क्योंकि हल्के रहते हैं तो ब्रह्मा बाप की भुजाओं में रहते हैं और ब्रह्मा बाप उनको प्रोटेक्ट करते हैं, गाइडेंस देते हैं उनको, जैसे पिता अपने बच्चों को गाइडेंस देगा। तो ये सब समझने के लिए आप brahmakumaris सेंटर जाएं और omshanti.